खबर गोटा और गोटा के आसपास से है पुलिश ने अप्रिता को गोटा से किया बरामत धनकुणडा पुलिश ने साधी की नियसे अप्रित यूत्यको जारकन के गोटा से बरामत किया है थाना अध्यक्ष बुध्ध convention पास्वा ने बताया कि अप्रिता की मा ने वर्थ 2019 में पुत्री के अपरहन का केश गोड़ा गाउनिवासी सुनिल कुमा पर दर्च कराया था जिसके आलोख में पुलिश ने चापे बारी करते हुए लड़की को बरामत करने के बाद 164 का बयान नियाले में कराया जाएगा धर्या पुलिश ने अपरित महिला बिना देवी को उसके ससुराल से बरामत किया है महिला के ससुर ने अपनी बहु के अपरन को लेकर ठाना में केश दर्च कराये हुए बाका के विजय नगर गंगश्वामी पर केश दर्च कराया था ठाना देप्च महत्र परशाद ने पताय कि महिला के ससूर द्वारा लगाया गया आरोब जाज के तुरान जूटा साबित हुआ पतीशी विवात पर महिला गुस्य में घर से अपने ननियाल चली गई थी जो आपस अपने ससुराल आ गई है गोड़ा SDO ने निर्देश जारी करते हुए कहा कि मास्क लगा कर चले उपायुक्त भोर सिंग यातप के दिसा निर्देश पर अनुमंडल पदादिकारी रितुराज के निदित्व में शुक्रुबार को जीला परिवन कार्याल है कर्मी वन जीले के विभाग के दंदादिकारी के आम जनों की मबीश मास्क जांच अभ्यान चला गया इस दोरान SDO रितुराज ने कहा कि कुरोना को हलके में लेने की भूल नहीं करें आम लोगों को घर से बाहर निकरते ही मास्क अप्रास करना चाहिए जांच के दोरान दो तीन पईया वाहन बड़े वाहन परिचलान करते परिच्छ में तथा पैदा लियात्तिरी को अनिवारी रूप से मास्क पढने का निर्देश दिया गया साथी लोगों को कड़ी हिदायद्वी दी गई कि अगली बार मास्क पहां कर घर से बाहर निकले अनुमंदल पदादिकारी कहा कि सभी लोग मास्क का परियोग और सार दूरी का खासा ख्याल रखें बाहन चलाते समय भी मास्क का परियोग अवस्च करें साथ ही ट्रैपिक के नियमों का भी अनुपालन करें मानाओं तस्किरी की सिकार बालिका को परिजनों को श्वपा जीले के सुंदर पहारी प्रकंड के पहारिया समुदाई की एक बालिका जो कुछमा पूर्व अस्तानिय युवक के बाकाव में आकर दिल्ली चली गई थी वहां से लाकर जब उस युवक ने पहले उसका सारीरिक सोसन किया उसके तजपरसाथ उसे मोटी रकम लेकर दिल्ली के एक घर के मालिक को बेज दिया बालिका उस घर में दाई की रूप मे जारू पोचा आधिका काम करती थी मकान मालिक दोवरा उसे काफी मारपीड किया जाता था मोका पाकर बालिका वहां से बाग गई एवन दिल्ली के तिलक नगर थाना को इसकी सुचना दी तिलिक नगर थाना ने सुंदरपारी थाना परवारी से संपर कर उस लड़की को यह से मुक्त कराया सुंदरपारी थाना परवारी रंजन के व्रतिगत पर्यास से बालिका दिलिशे वापश लाकर बाल कल्यान समीति के समक्च पस्तूत्ती गई गुरुवार को समीति ने आवशक कागजी करवाई को पूरा कर तसकरी की सिकार उक्त बालिका को उसके परजिनो को सौब दिया गया बलिका अपने परिजिनों से मिलकर कापी भावग हो गई जीले में आउस्दन 10 अक्सिजन सिलेंडर की परति दिन खपत कोभीड आपदा काल में इन दिनों मेडिकल अक्सिजन की आपूर्ति को लेकर चिंता बड़ी है स्वास्त विवाग के IDPSP डाक्टर उज्जोल कुमार चिना ने बताया कि जीले में परति दिन सभी आउस्दन 10 सिलेंडर आक्सिजन की खपत हो रही है इसके लिए स्वास्त विवाग और जीला आपदा विवाग की और से यहां स्टोक में 100 सिलेंडर हर समय सुरक्षित रखा जा रहा है जीले में आक्सिजन सि यहां कोरोना की रिकवरी रेट बेहतर है स्वास्त विवाग के आकरे का अनुसार अब तक जीले में कोरोना के 1100 सोलर पॉजिटिक के सामने आए हैं इसमें से सुक्रुवार तक 900 अन्टाउन लोग कोरोना से रिकवर हुए सिभिल सर्जेंट डाक्टर एस्पी मिश्रा के मा सिलेनर के आपूर्ती हर दिन दोनों कोविट सेंटर में की जाती है बता के परती दिन करीम 30 रोगियों को ठिक्या जाता है महुवा सराप के खिलाप छापे मारी 15 लीटर सराप जब शुक्रुवार को बवारी जोर पुलिस ने अवेद रूप से महुवा सराप विक्री को र ठाक गे तीनों स्थानों से बवारी जोर पुलिस ने लगभग 15 लीटर महुवा सराप नश्च किये पुलिस के सपेमारी अभ्यान से महुवा सराप बनाने वाले और सराप पीने वाले महरकम मचा हुआ है सौंडिक संग भावन के अध्यक्च बने अंगत परसाथ और अजय कुमार बने सचिव जिला मुख्यले के सरकंडा इस्तित सौंडिंग संग भावन में ट्रश्टी सदस्यो की बैटक शुरुवार को संपनुई इसमें कई पदादिकारियों का सरुस्वमति से चुनाव किया गया अध्यक्च पदपर अंगत परसाथ उपाथ द्यक्च पर्नो कुमार मंडल सचीव पदपर अजय कुमार अमार पोसाथ द्यक्च मंदारेश्च्वर मंडल मिडिया परभारी राहूल कुमार तता सरक्षक की रूप में विधायक अमित कुमार मंडल पूरु विधायक परसा मुति से चेन क्या गया बैठेक में कई आहम निर्ने भी लिए गये बैठेक में कहा गया कि बंड रहे बैवन में साधी विवा के आलाव अन्य कारेकरम भी क्या जाएगा जार्खन के विभ्युन्य सहरों में आज होगी बारिश बज्रबाद की चितावनी आज सुबह से ही राची में बादल चाहे हुए हैं सहर के कुछ हिसों में आज सुबह अलकी बारिश हुई है मौशम विभाग के अनुसार सनी वार को जार्खन के लगबग शभीव जीलो में बारिश की प्रबल समावना है इसके साथ ही राची, बोकारो, गुमला, रामगार, हाजारी बाग, पूर्वी शुम्भूम, पर्वी शुम्भूम, सिम्डे गांस, सराइखेला, खर्षवा, धनबाग, देवगार, जामतळा, गिरिडी, गोड़्डा, पाकुल और साहेब गांज में गरजन के साथ मध्य दर्जे की बारिस और बजरपात की भी शंबावना है, 36 वारांटी गिराफतार, पांच आरपियों के घर कूर्की, जीले के पुलीस कप्तान असोनिक कुमार सिन्ना के निर्देश पर, गुरुवार को विबिन थाना चेत्रों में समकालेन छपामारी अभ्यान चला गया, ज इसमें कुल 135 मामलों का निप्टारा किये जाने के साथ, 36 लोगों को गिराफतार किया गया, वो पांच फरार आरपियों के घर की कूर्की जब्दी की करवाई की गई, पुलीस कप्तान के निर्देश पर, जीले के बिबिन थाना, छेत्रों में समन्दित थाना, छेत्र के थ थाना परवारी द्वारा, टीम गटित कर अभ्यान चला गया, जिसमें 309 वाहनों की चेकिंग की गई, इसकी अलाबा, 23 नन वेलेवल वारंट, 12 लाल वारंट, 69 जबानती वारंट का तामिर क्या गया, प्राप्त जनकारी के अनुसार, जीले के सारवा थाना में, 28 नगर था कुपोशित है, इसके साथ कुरोना संक्रमन के कारण बिरोजगारी की समस्या भी बढ़ी है, इन दोनों ही समस्याओं से निपटने के लिए अब पूरे राज्य में दीदी बारी योजना की सुरुवात की जा रही है, इसे लेकर मन्रेगा आयुक द्वारा सभी जीलों के उ कुपोशित है, वहीं COVID-19 के कारण लोगों को समाजी को आर्तिक चुनतियों का सामना करना पड़ रहा है, खास थोर पर दैनिक मुझदूरी पर आसरीत परिवारों को नक्यवल आर्तिक तंगे का सामना करना पड़ रहा है, बलकि उसका पढ़ा उनके पोशन पर भी पड़ अमश्या पर सरधालों ने तरपन कर पित्रों की दी विदाई, अमवश्या के साथ ही गुरुवार को पित्री पक्च का समापन हो गया, कैरों के परानिक राजा तलाब घाट पर परिशंख्या में सरधालों ने पित्रों के मुख्च के लिए तरपन किया, इस बार कोरोना क पित्री मोक्ष अमश्य पर भीड कम्द की पित्री मोक्ष अमश्य पर तरपन के साथ पित्रों को विदाई दी गई इसे सर्व पित्री मोक्ष अमश्य इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस दिन उन मिर्त लोगों के लिए पिर्दान स्राद और तरपन करम के जाते हैं जिनकी मिर त्यूँ तिथी मालूम नहीं होती है सलालो अपने पित्रों के मौक्ष के लिए तलाब में खड़े होकर पुष्प शहद फल चावल आधी पित्रों को अरपन क्या पंडित निल्मनी आचार्य के अनुसार मानता है कि तरपन करने से देव रिशी तथा पित्र रिशी मुक्ति मिलती है तथा जन्म कुंडली का पित्र दोस्ट का निवारन भी होता है खावर है साहब गन के तल्जारी से अयोग्यों लोग तीस तक जमा करें अपने राशनकार परखंट सभागार में परखंट विकास पदाधिकारी साइमन मरांडी ने शुक्रवार को जन्म वित्रन प परिवार का राशनकार नहीं बना है तो अबिलम कार्ड बनवाएं इसके साथ ही सभी लोगों के कार्ड को अधार कार्ड से जोड़ें परखंट आप पूर्ति पदाधिकारी रमेश जाने कहा कि वैसे लोग जो राशनकार योगता में ही रखते हैं और उन्होंने भी पर उनके खिलाब कारवाई की जाएगी सभी डिलर समय से अपनी दुकानों को खोल कर लाभुकों को अनाज वितरन करें आनाज वितरन के दोरां किसी भी परकार का सिकायत नहीं इसको ध्यान में रखें खबर बताया जा रहा है कि पाकुर से हैं कोईला चोरी पर अंकुस ल की पच्चु वाडा कोल माइन्स आलू बेडा से लोटा मार रेल लेन साइडिंग तक 55 किलोमीटर की दूरी है इसके आसपात बहुत सारा गाउ अवस्थित है ग्रामीन डंफरों से धडलले से कोईला उतारते हैं यह गैर कानूनी है कोईला चोरी करना अपराद भी है अगरा किया कि कोईला चोरी रोकने के लिए ग्रामीनों के साथ बैठक करें उन्हें समझाएं कि कोईला चोरी करना अपराद है उस पर केस भी हो सकता है बीजी आर कंपनी के मेनेजर एम आर कुमार ने जनपरती नीधियों को अस्वासन दिया कि कंपनी की और से जितना लुका के सिकारी पाड़ा से ठाने की बज़ाई गाउ में ही सुल्जाएं छोटे विवा स्डिपियों पर्खन के उतकर्मित पुच्च विद्याले धाका में गुरुवार को संपरदाई सोहार्द कायम करने के लिए सांती समिति की बैठक बुलाई गई बैठक को संबोधि ध्यान नहीं देकर मिल जूल कर रहे हैं छोटे विवात को अपने अस्तर से गाउ में ही सुल्जाने का पर्यास करें हर पर्व में असांति के संभावना बनी रहती है इसके लिए ग्राम अस्तर पर निगरानी रखने की आवश सकता है अगर कोई समाजी समर्षता को बिगार संजे कुमार मालविये ने कहा कि किसी तरह कि कोई घटना या विवाद होने पर सुचना कमिटी को दें और छोटे विवाद को थाना ले जाने के बजाए गाउ में ही सुल्जाने का पर्यास करें पर्तिक मां गाउ में सांति समिति की बैठक करें हम रोज ऐसे ही निउज ला हुआ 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 है